जैसा कि आप जानते हैं हमारे English में 26 alphabets होते हैं A to Z हर each letter की हमारी एक अपनी आवाज होती है एक उसका sound होता है जिसको हम बोलते हैं phonic sound इसी phonic sound से हम उसको बोलना सीखते हैं हम उसको प्रनाउंस करना सीखते हैं हम डैलेकि यह नहीं सीखते ए for Apple नहीं सबसे पहले हम उसको प्रनाउंस कैसे करेंगे जैसे यहां पर मैंने लिखा है तो अब हम आपको प्रनाउंस करके बतांगे कि हमें कैसे प्रनाउंस करना उसको बोलना कैसे सीधा A ऐसे Apple ब से बॉल नहीं सबसे पहले हमें सीखना है कौन सी आवाज निकल रही है हर लेटर की अपनी एक आवाज है A says A Apple B says B Ball C says क क मी क से Cat क की आवाज आई जब हमने cat बोला तो हमें किसकी आवाज आई क क हमें C से स नहीं हुआ सेट हम सी बोलेंगे तो हमें लागे का उसमें स की आवाज आ रही है नहीं हमें उसमें किसकी आवाज आ रही है क की क कैट D says D E says A Elephant हमने जब elephant बोला तो A की आवाज आई A Elephant F says F Fan G says G Goat Grass Horse जब हमने horse बोला तो हमें किसकी आवाज आई ह की I says E हमने बोला Ink E Ink देखे हमारे बोलना कितना सान हो गया I में से किसकी आवाज आई E तो हमने आराम से बोल दिया Ink J J में से आवाज आई हमें J J K K Kite Kite जब हमने काइट बोला तो हमने पहले क की आवाज में का लिकाइट L L L L L L M M M Mango क्या बोला हमने Mango N N Nest O O Owl P P P P Parrot Pencil हम Pencil बोलते हैं आप बोलते हैं Pencil तो क्या कौन से आवाज हमने पहले का बोला P Pencil Q Q says Q Aadha Q Pुरा हूव Q Q Quill Q तो हमने किसमे से कौन से आवाज आई Q R R Rat Rabbit S S Sun S S Sun T T Tab U says Y Umbrell V We says W When Bacchow V से भी When है W है जिसमे कि हमें क्या बोला हमने When When बोला तो हमें किसकी आवाज आई W W भी W है जब हमने बोला What तो हमें किसकी आवाज आई W इसलिए इन दोनों में चो हमारी आवाज निकल दी है वो व की ही निकल दी है हमने बोला What X बेटा X में कर silent है कर की आवाज नहीं आईगी कस कस देखें अब इसको कर को मुझे अंदा रखें किवर हवा निका लिए और स बोलिए कस कस हमने बोला X मस्ट्री तो हमने क्या बोला आधा का Y says Y Yacht Z Z says J नहीं है ये हाँ ये जग की तरह J यहाँ पी जए लेकिन इसके नीचे हमने क्या लगाया हुआ है ये बिंदू तो J says Z Z Z Z Z इसमे बिंदू लगाने से कौन सी आवाज आगा ये Z ZEBRA अब आप ये जितना ये आपको मैंने साउंड्स बताए है इनको रिपीट करिए घर में दोहराईए और उसके बाद आप इसको कौपी में लिखिए ये सादे साउंड्स आप कौपी में लिखिए लिखकर आप मुझे WhatsApp करिए मैं उसको चेक कर गए भेजूंगी अगर आप एक कोई आडियो बना सकते हैं तो आडियो बना कर उसकी मुझे भेजिए आप कैसा प्रनाउंस करें आप वो मुझे भेजिए कौपी में लिखिए लर्न करिए थैंक यू एंड हैव आइस डे